नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मनी और digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं Brightcom group stock के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम Brightcom में अगर देखा जाए तो दोस्तों लास्ट सेशन से वापस जो रिकवरी है वो यहाँ पे देखने को नजर आ रही है। और पिछले टाइम कंपनी के दोस्तों जो सीईओ थे उन्होंने दोस्तों रिजिग्नेशन दे दिया था। फिलहाल दोस्तों अभी के टाइम क्या फंडामेंटल कंपनी का होने वाला है वो भी जानने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों अभी के टाइम कंपनी की जो क्वार्टर रिजल्ट को लेकर दोस्तों क्वार्टर टू के रिजल्ट को लेकर अभी के टाइम जो है फाइनेंशियली जो बैठक है वो कब तक हो सकती है वो भी जानने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों कंपनी का आगे का क्या फ्यूचर बनने वाला है। <clears throat> प्राइस के रूप में अगर जाने तो चौदह रुपये नब्बे पैसे पर हम लोग को दोस्तों लास्ट क्लोजिंग नजर आई थी। अब कंपनी का दोस्तों ऑल ओवर डेटा अगर पिछले पाँच सालों को अगर हम देखते हैं तो कहीं ना कहीं एक अच्छा ग्रीन सिग्नल हम लोग को एक अच्छा पॉजिटिव डेटा निकल के आता है पिछले सिंगल पाँच सालों में। क्योंकि दोस्तों स्टॉक में अगर देखा जाए मैक्सिमम टाइम के तौर पर तो मैक्सिमम टाइम में दोस्तों इस स्टॉक की जो प्राइस यहाँ पे जो लिस्टिंग हुई थी दोस्तों एनएससी के ऊपर, तब इस स्टॉक की प्राइस हम लोग को तेरह रुपये इकसठ पैसे के आसपास नजर आ रही थी। अब कोविड के समय की अगर बात की जाए तो दोस्तों कोविड के समय दोस्तों इस स्टॉक का जो प्रदर्शन था वो एक से दो रुपये के बीच देखने को मिल रहा था। कोविड के टाइम दोस्तों इस स्टॉक की जो प्राइस थी वो एक पेनी स्टॉक के रूप में देखने को मिली थी। पर पिछले सिंगल पाँच सालों में अगर कंपनी का ऑल ओवर प्रदर्शन में अगर देखा जाए तो टॉप प्राइस एक सौ उन्नीस रुपये तक देखने को मिली थी। पर अभी के टाइम दोस्तों कंपनी का जो अनबैलेंस डेटा अभी के टाइम देखने को ज़्यादा नजर आया, क्योंकि दोस्तों लगातार कंपनी का जो डेटा था वो में दोस्तों अभी के टाइम जो फाइनेंशियली जो बैठकें है वो टाइम टू टाइम दोस्तों कंपनी का मैनेजमेंट नहीं कर पाया। पर अभी के टाइम दोस्तों जो कंपनी जो है अभी के टाइम जो कंपनी लगातार जो जो कंपनी का जो अलग अलग जो डिवीज़न है वो यहाँ पे देखने को मिले हैं। जो मेजर डिवीज़न है वो अलग तीन अलग देखने को नजर आएंगे। पर अभी के टाइम दोस्तों कंपनी का जो टेक्निकली डेटा की अगर हम खासकर बात करें, फाइनेंशियली डेटा की अगर बात करें तो दोस्तों इस गिरावट के बावजूद भी दोस्तों मार्केट में अगर देखा जाए तो दोस्तों कहीं ना कहीं जो रेवेन्यू था वो यहाँ पे वापस रिवर्सल देखने को नजर आया। इस गिरावट के बावजूद भी दोस्तों आंकड़ों में जो पॉजिटिविटी है वो बरकरार देखने को मिल रही है। इसका मतलब दोस्तों कंपनी में डेटा तो पॉजिटिव है पर कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा लो और वीक देखने को नजर आता है। क्योंकि दोस्तों एक अच्छे स्टॉक के लिए अगर देखा जाए तो दोस्तों जो कंपनी में जो पॉजिटिविटी होती है, एक अच्छे स्टॉक की जो पहचान होती है, वो सभी के सभी गुण दोस्तों इस स्टॉक में अभी भी वर्तमान में दोस्तों इतनी भारी गिरावट होने के बावजूद भी अभी टाइम पॉजिटिव आंकड़ा देखने को मिल रहा है। क्योंकि पिछले पाँच सालों में के बाद अगर हम पिछले वन ईयर की अगर हम बात करें तो पिछले वन ईयर में दोस्तों रिटर्न्स की अगर हम बात करें खासकर तो लगभग सोलह प्रतिशत की गिरावट नजर आती है। क्योंकि दोस्तों पिछले वन ईयर में दोस्तों टॉप प्राइस <clears throat> हम लोग को काफ़ी पॉजिटिव नजर आती है छत्तीस रुपये पैंतालीस पैसे पर। उस विपरीत छः महीने में दोस्तों एक बढ़िया रैली देखने के बावजूद इस स्टॉक में जो प्रदर्शन में बड़ी गिरावट नजर आई है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आगे चलकर इस स्टॉक की जो गिरावट है और भी ज़्यादा जारी रहने वाली है। क्योंकि दोस्तों कंपनी में जब तक मैनेजमेंट में दोस्तों स्टेबिलिटी देखने को नहीं मिलती तब तक दोस्तों इसी प्रकार की जो गिरावट है और जो डेटा है वो टूटता हुआ और नेगेटिव देखने को ही नजर आएगा। क्योंकि दोस्तों जब कंपनी में फाइनेंशियली बैठकों को लेकर चर्चा देखने को नजर आई तो कंपनी के मैनेजमेंट ने दोस्तों रिजिग्नेशन दे दिया। कहीं ना कहीं जो इस्तीफा देने का जो कारण है वो कंपनी में दोस्तों अनबैलेंस डेटा देखने को मिल रहा है। क्योंकि दोस्तों कंपनी के जो कंपनी की जो सीईओ ने दोस्तों जब रिजिग्नेशन सेंड किया था तो अपनी ईमेल के थ्रू जब बताया तो डेटा में जो देखने को मिला, जो चौंकाने वाला जो अपडेट है निकल के आया कि कंपनी के वर्तमान कारणों को देखते हुए दोस्तों कंपनी में मैनेजमेंट करने लायक कुछ जो डेटा है वो पॉसिबल है नहीं, क्योंकि अभी के टाइम कंपनी में जो उतार चढ़ाव भी इस प्रकार के ही देखने को मिल रहे हैं, गिरावटें जो अगर देखी जाए तो वो भी इस प्रकार की देखने को मिल रही है कंपनी में। दोस्तों ये सबसे बड़ी जो नेगेटिविटी है वो वर्तमान आंकड़ों के अनुसार रहने वाली है, क्योंकि एक अच्छे स्टॉक की पहचान में सबसे ज़्यादा जो गुण है वो बिग टाइम इस स्टॉक में अभी भी अवेलेबल देखने को मिल रहे हैं। कंपनी के क्वार्टर जो रिजल्ट्स हैं उनमें भी कंपनी का बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, पर अभी के टाइम इस स्टॉक में दोस्तों जो गिरावट है वो कहीं ना कहीं अभी और जारी रहने वाली है। तो फिलहाल दोस्तों अभी के टाइम जो इन्वेस्टमेंट करने की जो तैयारी कर रहे थे तो दोस्तों उन शेयर होल्डर्स को मैं एक ही चीज़ सजेस्ट करूंगा कि फिलहाल इस स्टॉक से अभी के टाइम वर्तमान आंकड़ों पर दूरियां बना ले, क्योंकि वर्तमान में जब तक कंपनी की दोस्तों टाइम टू टाइम फाइनेंशियली जो बैठकें हैं वो नहीं हो जाती तब तक दोस्तों इस स्टॉक में जो डेटा है वो पॉजिटिव नहीं आएगा, क्योंकि बाकी कंपनियां क्वार्टर फोर की रिजल्ट की तैयारी में लगी हुई हैं और ये कंपनी अभी तक क्वार्टर टू का भी रिजल्ट जारी नहीं कर पाई, तो ये सबसे बड़ी नेगेटिविटी है। पर हाँ दोस्तों अभी के टाइम जिस प्रकार पॉजिटिव डेटा देखने को मिल रहा है और कंपनी का मैनेजमेंट किसी अच्छे मैनेजमेंट के तौर पर अगर किया जाता है तो कहीं ना कहीं कंपनी हम लोग को डिविडेंड बोनस भी पे आउट कर सकती है। पर कंपनी जब तक स्टेबिलिटी और एक पॉजिटिव आंकड़ों के तौर पर कार्य नहीं करती तब तक दोस्तों इस चीज़ कंपनी में कुछ भी चीज़ पॉसिबल है नहीं। मेरा तो पर्सनल सजेशन यही रहने वाला है कि फिलहाल दोस्तों हम लोगों को कम से कम दोस्तों दो से तीन महीने के लिए इस स्टॉक से दोस्तों यहाँ पे अनसाइड कर देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों मार्केट में अगर देखा जाए तो इस स्टॉक का जो उतार चढ़ाव है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा देखने को नजर आई। जो टेक्निकली मार्केट की गिरावट अगर देखा जाए तो उसमें बड़ी गिरावट नजर आई, क्योंकि लगातार इस स्टॉक में दोस्तों जो प्रदर्शन था वो यहाँ पे साल दर साल बदतर होता गया है। क्योंकि दोस्तों जब दो हज़ार इक्कीस के अंदर इस स्टॉक की जो टॉप प्राइस हम लोग को नजर आई थी एक सौ उन्नीस रुपये के आसपास है, तो उसके बाद दोस्तों इस स्टॉक का जो लगातार जो प्रदर्शन है वो वीक और काफ़ी ज़्यादा देखा जाए तो नेगेटिव देखने को ही मिला। तो अभी के टाइम दोस्तों आंकड़े पॉजिटिव वाले ही देखने को मिल रहे हैं, पर मैनेजमेंट वीक रहेगा तो दूरियां बना सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत।